नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel में। दोस्तों, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स और रोबोटिक्स सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर लें। इस चैनल के ऊपर हम बेसिक से लेकर एडवांस तक के इलेक्ट्रॉनिक्स और robotics project डिस्कस करते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार हम एक DHT11 sensor, जो कि humidity और टेम्परेचर सेंसर है, इसके डेटा को OLED screen पर कैसे डिस्प्ले करें। पिछले दो वीडियोस में हम देख चुके हैं किस प्रकार हम DHT sensor के डेटा को सीरियल मॉनिटर पर डिस्प्ले कर सकते हैं और OLED screen को कैसे कॉन्फ़िगर करना है। आज इन दोनों का कॉम्बो बनाएंगे। हम जो है एक आर्डिनो नैनो के ऊपर इन दोनों को कनेक्ट करेंगे। तो हम एक आर्डिनो नैनो लेंगे। नैनो बहुत ही प्यारा बोर्ड है, बहुत ही छोटा और ब्रेडबोर्ड कंपेटेबल है और PCB पर भी आसानी से माउंट हो जाता है। इसके अलावा हम लेंगे एक DHT11 sensor, जो कि एक humidity और टेम्परेचर सेंसर है। इससे हम जो है humidity और टेम्परेचर जो है पिछले वीडियो में हमने सीरियल मॉनिटर पर डिस्प्ले करना सीखा था, आज हम OLED screen के ऊपर करेंगे। देखिए, OLED screen को कॉन्फ़िगर करना बहुत ही आसान है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कौन सा स्क्रीन आप यूज़ कर रहे हैं। तो हमने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया है जो केवल OLED screen पर डेडिकेटेड है, कितने टाइप्स की होती है और कौन-कौन सी लाइब्रेरी चाहिए, तो उसको वीडियो को एक बार आप ज़रूर देख लें, ठीक है। इसके बाद हम 5 वोल्ट की पावर सप्लाई देंगे DHT sensor के प्लस में और ग्राउंड देंगे DHT sensor के माइनस में, और इसका जो आउटपुट है DHT sensor का उसे हम A0 analogue 0 pin से कनेक्ट कर देंगे आर्डुइनो नैनो की। ओके, इसके बाद ये जो प्लस फाइव वोल्ट है इसी को हम एक्सटेंड करके ले जाएंगे हमारी OLED screen के VCC पर। ओके, और उसी प्रकार से जो ग्राउंड है उसको भी हम OLED screen को देंगे ग्राउंड पर। ओके, अब सीरियल क्लॉक और सीरियल डेटा देना है। तो देखिए हमारे जो आर्डुइनो ऊनो है, सॉरी आर्डुइनो नैनो जो यूज़ कर रहे हैं, इसकी जो A4 pin है ये होती है SDA, ठीक है। तो इसे हम यहाँ पर OLED screen के SDA पर कनेक्ट कर देंगे और जो SCL है उसे हम A5 के ऊपर कनेक्ट करेंगे। ओके, तो यहाँ पर इसकी वायरिंग हो जाती है कंप्लीट। बहुत ही सिंपल वायरिंग है, आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब मैं आपको जो है प्रैक्टिकली इनको कनेक्ट करके बता देता हूँ और फिर हम चलेंगे कंप्यूटर स्क्रीन पर, जहाँ हम इसके कोड को डिस्कस करेंगे, कैसे इसको अपलोड करना है और क्या-क्या लाइंस, कौन-कौन से कमांड किस लिए यूज़ होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा आर्डुइनो नैनो है। देखिए नैनो बहुत ही प्यारा बोर्ड है, लेकिन कई बार इसको प्रोग्राम करना एक बहुत ही टेढ़ी खीर हो जाती है। तो उसके लिए मैंने 2 या 3 वीडियोस बनाए हैं केवल आर्डुइनो नैनो के ऊपर इसको किस किस प्रकार से प्रोग्राम किया जा सकता है, तो वो वीडियोस ज़रूर देख लें। DHT sensor और OLED screen के ऊपर भी डेडिकेटेड वीडियोस है, उनकी भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अगर इन तीनों को यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वीडियोस को एक बार ज़रूर रेफ़र कर लें।
ओके, मैं एक फीमेल जंपर लेता हूँ तीन वायर से जिसमें, और इसको जो है DHT sensor से कनेक्ट कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप वायरिंग याद रखेंगे, VCC के ऊपर येलो है और ग्राउंड के ऊपर ब्लू और बीच में ग्रीन दिया है जो कि आउटपुट है, ठीक है। तो इसी तरह से इसको कनेक्ट कर देंगे। देखिए ये जो हमारा आर्डिनो नैनो बोर्ड है इसमें प्लस फाइव वोल्ट है, तो प्लस फाइव वोल्ट पे हमको जो है येलो वाला वायर कनेक्ट कर देना है और ग्राउंड पर ब्लू करना है, ठीक है। और देखिए ये वाला आउटपुट है तो इसे ए जीरो पर कर देंगे, ठीक है। और अब जो पिन बचा है वो येलो, येलो को मैंने बताया था प्लस फाइव पे देना है, तो यहाँ कनेक्ट कर देते हैं। तो ये DHT sensor की तो वायरिंग हो गई, बहुत ही सिंपल थी, केवल तीन वायर्स थे, ओके। और OLED screen, हाँ OLED screen के लिए केवल चार वायर्स है, तो एक चार वायर का जंपर हम ले लेंगे। और देखिए ये जो है एक आई टू सी कनेक्शन होता है, I to C connection, I to C scanner, I to C address, ये सारी चीज़ें टर्म्स हमने जब OLED screen को डिस्कस किया था तो उसमें हमने देखे थे, ठीक है। तो अगर OLED screen आप फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं तो वो वीडियो ज़रूर देख लें, क्योंकि इसमें अलग अलग लाइब्रेरीज होती है अलग अलग स्क्रीन के लिए, तो एक बार वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ओके। तो यहाँ पर ये चार वायर कनेक्ट कर दिए। अब देखिए हमने VCC के लिए जो है रेड कलर का वायर यूज़ किया है, ग्राउंड के लिए ब्राउन है, और आप देख सकते हैं कि सीरियल क्लॉक के लिए ऑरेंज है और SDA के लिए सीरियल डेटा के लिए येलो है। तो बस इसी तरह से इसको कनेक्ट कर देंगे, ओके। तो ब्रेडबोर्ड पे इसको हम जंपर वायर के थ्रू कनेक्ट कर देते हैं। VCC ground दे दिया आपने रेड और ब्राउन से। अब देखिए SDA और SCL, तो SCL तो जाएगा A5 के ऊपर और A4 पर जो है येलो वायर है, SDA मतलब सीरियल डेटा, ओके। तो यहाँ पर इसकी वायरिंग भी कंप्लीट हो गई है, ठीक है। अब इतना करने के बाद हम इसे जो है हमारे USB cable से कनेक्ट करते हैं और फिर हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं, कोड इसमें अपलोड करने के लिए आगे प्रोसेस करेंगे। तो इसको मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ एक USB केबल से इस प्रकार से। दोस्तों ये वो कोड है जो हमें हमारे आर्डिनो नैनो में अपलोड करना है, ठीक है। इसके जो फर्स्ट थ्री स्टेटमेंट है ये इंक्लूड किया है हमने लाइब्रेरीज़ को OLED screen के लिए, ओके। और इसके बाद ये देखिए हमने इंक्लूड किया है DHT sensor के लिए एक लाइब्रेरी को, और इसके बाद हमने डिफाइन किया है कि DHT की जो पिन है वो A0 है, ठीक है। हमने जो एनालॉग पिन 0 है इसके ऊपर हमने आर्डिनो का सॉरी जो हमारा सेंसर है उसका डेटा पिन कनेक्ट किया था। इसके बाद हमने यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है OLED display के लिए, और फिर हम वॉइड सेटअप में आ जाते हैं। देखिए सेटअप में हमने कुछ स्टेटमेंट यूज़ किए। देखिए OLED screen पे कभी भी कुछ डिस्प्ले करना है अगर तो ये ये सीक्वेंस ऑफ स्टेटमेंट हमें यूज़ करना रहेगा। इसमें जो भी टेक्स्ट हमें डालना है वो यहाँ पे हम एडिट करके डाल सकते हैं, ठीक है। और टेक्स्ट का कलर यहाँ पे वाइट ही रखना है और डिस्प्ले कैरेक्टर जीरो जीरो जो है मतलब ज़ीरो रो और ज़ीरो कॉलम, ठीक है। तो लूप सेक्शन में आते हैं क्योंकि मेन डाटा हमारा लूप सेक्शन में डिस्प्ले होगा। तो यहाँ पे जो DHT object हमने क्रिएट किया था, ठीक है, डीएचटी पिन पर। इससे हम डेटा लेंगे और जो डेटा लेंगे देखिए यहाँ पर ये D H T dot temperature, यहाँ पर हमने इसको कॉल किया और डेटा यहाँ से रिसीव किया टेम्परेचर का, और यहाँ से humidity का डेटा रिसीव किया जो हम यहाँ पर डिस्प्ले डॉट प्रिंट कमांड से OLED की स्क्रीन पर डिस्प्ले करेंगे। ठीक है, देखिए हमेशा स्टार्ट करने के लिए पहला स्टेटमेंट ये रहेगा डिस्प्ले डॉट क्लियर डिस्प्ले, मतलब जो भी अगर स्क्रीन पे वो क्लियर हो जाए। उसके बाद टेक्स्ट का कलर वाइट रखना है, हमारी सिंगल मोनो कलर की स्क्रीन है इसलिए हम वाइट रखेंगे। ओके, इसके बाद display dot set cursor, cursor को कहाँ रखना है, डिस्प्ले कहाँ से स्टार्ट करना है, तो जीरो जीरो का मतलब जीरो रो और जीरो कॉलम, मतलब सबसे टॉप मोस्ट पॉइंट से, फर्स्ट पॉइंट से स्टार्ट करना है। और कैरेक्टर का साइज़ वन, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो स्टेटमेंट है ये साइज़ वन में आया है, काफ़ी छोटा रहेगा। और फिर से display dot set cursor zero dot three zero मतलब थर्टी, मतलब थर्टी रो पे, ठीक है, ऊपर से लेकर नीचे तक में थर्टी पॉइंट पे हम जो है अगला स्टेटमेंट लिखेंगे, और जिस पर साइज़ हमने रखा है टू, ठीक है, साइज़ जो टू रखा है मतलब जस्ट डबल साइज़ हो जाएगी, मतलब ये इसमें टेक्स्ट काफ़ी बड़ा आएगा वन से। ओके, और यहाँ पर हमें प्रिंट करना है, क्या प्रिंट करना है, डीएचटी सेंसर से जो टेम्परेचर का डेटा है वो यहाँ पर हमें प्रिंट करना है, और साथ में ये टेक्स्ट ऐड कर देना है डॉट सी मतलब डिग्री सेल्सियस और टेम्परेचर है ये। ओके, उसी तरह से ये परसेंट humidity, humidity की यूनिट नहीं होती इसलिए इसे परसेंटेज में शो किया जाता है, तो percent humidity D H T dot humidity के साथ। तो इस तरह से ये हमारा कोड है, ये कोड आपको मिल जाएगा मेरे Blog पर, आपको इस कोड का Download Link मिलेगा। जब एक बड़ा हरा बटन आप मेरे Blog पर दबाएंगे तो आप मेरे जो है कोड Download पेज पर जाएंगे और वहाँ पर इसी वीडियो को एक बार फिर से आपको देखना होगा, फिर आपको इस कोड का एक्सेस मिल जाएगा। ठीक है, चलिए अभी टूल्स में चल के हम आर्डुइनो नैनो सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद जो भी पोर्ट अवेलेबल होगा वो लेंगे। ठीक है, इसके साथ ही देखिए बूट लोडर में ओल्ड बूट लोडर क्या होता है, देखिए आर्डुइनो नैनो ईजिली प्रोग्राम हो जाता है, अगर नहीं होता है तो फिर हमें जो इसका बूट लोडर चेंज करना पड़ता है या अपडेट करना पड़ता है। उसके लिए मैंने कुछ वीडियोस बनाए हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगे, तो आपको आर्डुइनो नैनो को ऑपरेट करना आसान हो जाएगा, अपलोड करना उसमें कोड आसान हो जाएगा, तो वो वीडियो ज़रूर देख लें। ठीक है, इसके बाद कोड को अपलोड बटन दबाएंगे, कंपाइल होगा और अपलोड होगा, और अपलोड होने के बाद आप देखेंगे कि जैसे ही आप इसको पावर करेंगे आर्डुइनो नैनो को, इस तरह से आपको पहले दो टेक्स्ट लाइन डिस्प्ले होगी, उसके बाद टेम्परेचर हो रही है। यहाँ आप देख सकते हैं आप जो ऊपर डीएचटी सेंसर डेटा है वो छोटे फ़ॉन्ट में साइज़ वन का है और नीचे साइज़ टू का है जो काफ़ी बड़ा है। तो इस तरह से हम एक OLED screen के ऊपर डाटा डिस्प्ले कर सकते हैं।
यूट्यूब पे सर्च करते हैं सेवन सेगमेंट प्रोग्रामिंग मनमोहन, तो आपको देखेंगे कि कई सारे वीडियोस मैंने बना रखे हैं ऑलरेडी सेवन सेगमेंट को कैसे कंट्रोल करना है आर्डिनो की मदद से। ठीक है, एक सेवन सेगमेंट डिजिट, दो डिजिट, तीन डिजिट, चार डिजिट, इवन फोर डिजिट भी हमने जो है मल्टीप्लेक्सिंग के थ्रू कंट्रोल किए हुए हैं। और नेक्स्ट आने वाले वीडियो में हम सिक्स डिजिट के ऊपर वर्क करेंगे। अगर सेवन सेगमेंट डिजिटल क्लॉक बनाना है तो उसकी प्रोग्रामिंग मैंने पूरी मेरे Blog पे सिखा रखी है।
इवन डिजिटल क्लॉक्स की पूरी DIY किट्स मेरे पास अवेलेबल है, आप चाहे तो मुझसे परचेस कर सकते हैं। मेरा जो व्हाट्सअप नंबर है आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर दिया हुआ है। आप मुझे बार बार कॉल ना करें, लेकिन व्हाट्सअप पे आप अपनी प्रॉब्लम मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी बिल्कुल पूरी हेल्प करूँगा। दोस्तों, आप लोगों की वजह से ही मेरे इस यूट्यूब चैनल पर पचास हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर जुड़ चुके हैं। आपके इस लव एंड रिस्पेक्ट के लिए बहुत बहुत thank you, thank you very much. Have a good day, love you all.